कि दोस्तों महारे पास यहां फैसीन हो है तो मैं आपको उसका झाल जो आप देख रहे हैं 46,000 चल चुकी है तो इसका फिल्टर साफ करके दिखाने वाले हैं किस तरह इसका एर फिल्टर साफ हुआ क्लीन करना चाहिए और आप कहीं भी जाते हैं से पहले आपको एर फिल्टर क है दोस्तों इसमें लिखा हुआ है कि आप इसको साफ ना करें इसको चेंज करें तो ज्यादा बैतर होगा लेकिन कई मकई निक होते हैं जो साफ कर देते हैं पर साफ करके भी चल जाता है लेकिन इसको चेंज करने में ज्यादा कंपनी वाले ज्यादा मानते हैं कि इसको कर देना चाहिए बागी आपस को साफ कर सकते हैं तरह से कुछ देशा की देख रहे हैं मैं सारे पेज खोल के दिखाव इता हूं इसके कर दो बड़ी आसानी सापस के सारे पेश खूल दीजिए अटि अश्या कि दूस्तों आप देख रहे हैं इसका फिल्टर जो है कुल चुका है फिल्टर बोक्स हमारा इसका फिल्टर है तो इसका हमार लीजिए पैसे तरह साफ है देखिए आप देखिए ब्लूट ग्लीन है लेकिन हमाननी ज्रूरी है कि तुम हवा के लिए दोस्तों हमारे पास कंप्रेसर है अब यह सब्सक्राइब किसी भी बाइक के दुकान पर मिल जाएगा किसी पर आप साफ कर रजकते हैं खुद भी क्लीन कर सकते हैं इस चीज को और वह इस पर मार लीजिये और यह प्रक्रीन पड़ाय दोस्तों कि मैंने पिछली बार यह डाला था कि अब जैसा कि आप देख रहें फिल्टर क्लीन हो चुका है तो इसके बाद आप इसके पेश लगा लीजिए सारे पेश आपने खुले थे वैसे कि वैसे ही लगा लीजिए कोई दिक्कत प्रेशानी नहीं है यहां फैस्वीनों का फिल्टर बहुत ही असानी से साफ हो जाता है क्योंकि बिल्कुल बॉड़ी के नीचे ही है आपको मेंट बता सकते हैं मैं जल से जल निवाट करनी कोईश्च करूंगा और व्यूट्यू हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए दोस्तों वह बहुत ज़रूरी है और इस सारे पेचा को टाइट कर लीजिए पाइब है वहां कि ज़सके दोस्तों आप देख रहे हैं सारे पेच्ट जो था है चैनल भो चुके हैं